वेल्कम टू सियर सक्सेस आयोप यूगाज आ दूइंग ग्रेट तो आज मैं आप लोग के लिए एक वीडियो लेगे आया हूँ तो जैसा कि आप सभी को पता था कि हम लोग पढ़ रहे थे एड्जेक्टिव यानि विशेशन तो मैं आप सभी को बता दू कि प्रिवेस और उसके यूज थे अट्रिविटिव यूज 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 वह थे जो यूज वेली नाउन और प्रणाउन के पहले आते थे और प्रेडिकेटिव मतलब बाद में तो यही थो जो मैं आपको प्रिविएस वीडियो में पढ़ाया था तो आज मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ types of adjective तो types of adjective जानने से पहले आपको यह जानना पड़ेगा कि उसके कितने types है तो चलिए और without wasting anytime वीडियो को start करते हैं तो उसके types जो है वो है आपके seven types का तो उसका types जो है adjective of quality, adjective of quantity, adjective of number, demonstrative adjective, distributive adjective, interrogative adjective and proper adjective तो यही सारे उसके types तो चलिए आज तो मैं आप लोगों को पड़ा दूँगा adjective of quality और adjective of quantity ताकि आपका वीडियो लंबा ना हो और आपको समझने में मुश्किल भी ना हो तो चलिए मैं आपको समझा देता हूँ तो आज का first topic है adjective of quality तो adjective of quality को हम इंदी में बोलते हैं गुणवाचक विशेशन याद करके रखिएगा कि हम adjective of quality को इंदी में बोलते हैं गुणवाचक विशेशन चलिए मैं फेले तो आपको definition दे देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके An adjective used to talk about the quality of a person or things is known as adjective of quality तो आप लोग समझ गये होंगे तो चलिए मैं आपको इंदी में भी definition दे देता हूँ जब कोई भी सब्द व्यक्ति अथवा वस्तु का गुण बताते हैं उसे हम गुणवाचक विशेशन काते हैं तो कोई सब्द अगर किसी व्यक्ति या वस्तु का कुछ गुण बता रहा है कुछ क्वालिटी बता रहा है तो उसे हम बोलते है adjective of quality यानि कि गुण वाचक विशेशन तो चलिए मैं आपको थोड़े से example दे देता हूँ ताकि आपको समझने में मुश्किल ना हो अच्छी तरह से समझ जाए तो आपका example है he is a wise man तो he is a wise man का मतलब है वो एक बुद्धिमान व्यक्ति है तो इससे आपको क्या पता चलता है उसका गुण पता चलता है कि वो एक बुद्धिमान व्यक्ति है तो यह हो जाएगा आपका गुण वाचक क्योंकि यह आपको गुण बता रहा है यह आपको उसका quality बता रहा है that he is a wise man तो यह हो जाएगा आपका adjective of quality गुण वाचक क्विशेशन चलिए एक और example देते है she is a good girl तो वो एक अच्छी लड़किये तो इसका भी गुण बता रहा है कि वो एक अच्छी लड़किये तो इसलिए यह भी हो जाएगा आपका गुण वाचक क्विशेशन यानि कि adjective of quality तो I hope कि आपका adjective of quality अच्छी तरह से समझ में आ गया होंगे तो चलिए बढ़ते हैं next topic की और जो कि यह आपका adjective of quantity तो adjective of quantity को हम इंदी में बोलते हैं परिमान वाचक विशेशन तो चलिए जानते हैं कि परिमान वाचक विशेशन यानि कि adjective of quantity क्या है तो आपका definition जो है वो इस प्रकार होगा तो अगर किसी चीज से आपका quantity बता चले कुछ things का तो वो हो जाएगा आपका adjective of quantity चलिए इंदी में भी आपका definition दे देते हैं जब कोई भी सब्द किसी भी वस्तु का परिमान या फिर माब बताते हो उसे हम परिमान वाचक विशेशन काते हैं तो चलिए मैं आपको कुछ examples दे देता हूँ ताकि आपको आची तरह से समझ में आ जाए कि adjective of quantity यानि कि परिमान वाचक विशेशन क्या है तो आपका examples जो है वो कुछ इस प्रकार होगा he drank one liter milk तो यहां पर बोला जा रहा है कि उसने एक लीटर दूद पिया तो यहां पर आप देख सकते हैं वान लीटर जो है वो क्या इंडिकेट कर रहा है कि quantity है यह वान लीटर यानि कि quantity तो इसलिए यह हो जाएगा आपका adjective of quantity यहने कि परिमान वाचक विशेशन क्या क्योंकि यह पर बोला गया है about you used to talk about the quantity of things यह फिर परिमान यह फिर माब बताते हो यह पर माब बता रहा है कि वान लेटर मिल्क बोल के तो इसलिए यह हो जाएगा आपका परिमानवाचक पिशेशन और आपका next example ले please give me 1 kg rice यानि कि 1 kg rice तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 kg से आपका quantity measure हो रहा है 1 kg यानि कि quantity तो यहाँ पर बोला गया है कि मुझे 1 kg rice दीजिए please तो यह हो जाएगा आपका परिमानवाचक पिशेशन यानि कि adjective of quantity तो यही सारे थे आज के वीडियो में I hope कि आप सभी के लिए यह वीडियो helpful रहा होगा और I hope कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और अगर वीडियो पसंद आता हो तो जरूर से लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर ने हो तो सब्सक्राइब करके बेल आकन पर प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे latest वीडियो अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे चलिए मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय ही जय बारत